हेलो स्टुडेंट्स आज हम एक्सरसाइस टू भी चैप्टर रे पॉलिनोमियल का कोश्चन नंबर कौन सा करेंगे है कोश्चन नंबर हम करने वाले हैं आज थर्टीन थर्टीन कोश्चन में क्या बोल रहा है if one and minus two are two zero of the polynomial x cube minus four x square minus seven x plus ten find its third zero यानि हमारे पास क्या है minus two sorry one or minus two two zero is polynomial के given है और हमें और जो तीसरा zero है उसे find करना है तो इस कोश्चन को हम करते हैं और जो पहले की कोश्चन वो मैंने कराए है वो आप आई बटिन पे क्लिक करोगे तो आपको मिल जाएंगे चलो इस कोश्चन को करते हैं कोश्चन नमर थर्टीन यहां क्या लिखेंगे हम लिखेंगे the given polynomial the given polynomial bfx equal to x cube minus 4 x square minus 7 x plus 10 हम लिखेंगे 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 तो हम यहां क्या लिखेंगे since one and minus two are two zeros of fx इसका मतलब क्या लिखेंगे हमने हमने लिखा कि one or minus two क्या है two zeros fx का so हमारा क्या हो जाएगा x minus one and x minus two यानि यह वाला मैंने पहले भी बता रखा यह कैसे होता है जब हम fx को zero put करते हैं तो x की value निकलाती है इसलिए हमने क्या किया यह minus का one हो गया और यह x plus two हो गया जो क्या होगे हमारा x minus two and x plus two are factor of fx यह क्या होगे यह दोनों हमारा क्या होगे effect जो गुई भी भी पॉलिन पॉलिनोमिय उसका क्या यह दोनों factor है तो हम क्या ले सकते हैं तो हम इसको ऐसी ले सकते हैं since x minus one x plus two आप इस दोनों का क्या करो multiplication करा दो ताकि एक single हमारे पास equation आ जाए तो आप क्या करोगे x की multiply इस पूरे से कराओगे x की यह जो x है इसकी पूरी की multiply इस पूरे से कराओगे तो क्या ले लिखो कि x multiply की सोगा x plus two से होगा इसकी बात कि हमारे माइनस one आप यह लिखो कि माइनस one और फिर इस पूरे से कराओगे तो x plus two ठीक है अब इसको multiplication कराओ तो x square हो जाएगा यह क्या हो जाएगा प्लस का 2 x हो जाएगा ठीक है अब यह minus one है और यह x है तो minus one और यह x multiply होगा तो क्या होगा minus x अब यह minus one और यह two हो जाएगा तो क्या होगा minus two ठीक है तो आपके पास क्या है x square यहां क्या है 2 x minus x तो क्या हो जाएगा 2 में से बन गया 1 और यह minus 2 अब हमारे पास एक single equation आ गई यह जो इससे हम क्या करेंगे यह हमारा क्या होगे, यह हमारा factor होगे किसका, fx का factor होगे यह दोरों भी हमारा fx का factor था अब हमने क्या किया कि इसको multiplication करा दिया अब हम क्या करेंगे अब हम लिक्षेंगे on dividing fx by x square plus x minus 2 अब हम क्या करेंगे हम fx को किसे डिवाइट करेंगे x square plus x minus 2 से यानी, इससे हम डिवाइट करेंगे और यह कहाँ साया, वमारा यहाँ साया इस दोनों की multiplication से आया multiplication हम क्यों कराएँ यह सिंगल ट्रम चाहिए जिसको डिवाइट करेंगे डिविजन देखो यहां पर हम क्या करेंगे x square plus x minus 2 fx क्या था हमारा fx था हमारा x cube minus 4x square और minus 7x plus 10 minus 7x plus 10 अब इसको हम डिवाइट कराएंगे और जैसे कि आपको आपको यह समाजना होगा कि x minus 1 and minus 2 are 2 0 of fx और x minus 1 or x plus 2 are factor of fx आप इसके पहले वाले वीडियो में जाओगे आई बटन में क्लिक करूंगे तो आपको वीडियो मिल जाएंगे उसमें इसको detail में समझा रखा है कि यह हम ऐसा क्यू करते है ऐसे हम कैसे लिखते है कि x minus 1 और x plus 2 क्या है हमारा factor इसको मैंने detail में समझाया आप वो देख लेना यहां देखो क्या करना है यहां आप खुट क्या करना डिवाइड करना x square है यहां x का cube है तो आप x से multiplication कर आओ इसकी तो क्या हो जाएगा है यहां पे x cube यह दो को x है यहा है यहां x अज हो जाएगा अब क्या हो जाएगा यहां पर apostle 1319 से बसर चाएगा यह जाएगा माइनस-सbn और एकस कद gross कराते हैं तो 4 और यहां किया वड़ार है तो यह क्लिशनी होता है शो होता है सहान अर्म हमार पर चाहाएं माइनस प्लस है तो माइनस और स्काइब हूं कि Psychology लिए मैमटाइब ईसके पास 10 बझेका तो वह इसको टेंगा ठीक है अब रहों be करना है माइनस 5 स्वार को कर आने इसके क्या करेंगी इसक एक माइनस वाइनस 5 से करांगी अगर माइनस 5 से कराते हैं अगर माँड़ा करते क्या है माथै यहां लिएर नused माइनस 5X हो गया है ङँखाए अब हमारे पास क्या हूँ है कॉश्इंट क्या गया ऐकस प्लस फाइव गया दिवाइजर हमारे पास यह था और डिविडेंट था तो हम इसको और तोसी कैसे लिखेंगे अब देखो तो हमारे पास यह आ गया अब इसको हम क्या करेंगे हमें क्या निकालना था जीरो अब पॉलिनोमियल निकालना था तो दो जीरो था एक थर्ड जीरो निकालना था तो हम इसको क्या ले सकते हैं एफ एक्स को हम क्या पुट करेंगे जीरो इसका मतलब अब इसको हम जीरो एक value क्या given थी 1 एक value minus 2 तो इसको हमें solve करने की जरुवत नहीं है तो हमें क्या लिख देंगे 1 and minus 2 और यहां क्या लिखेंगे यही हमारा answer हो जाएगा अगर आप उसको question में कुछ problem होई किसे state में तो आप comment करके पूछ लेना कि आपको कहा problem हो रही है और वीडियो अच्छी लगी तो subscribe करो